आ, देवांश कैसा लग रहा है CUET Topper बनके?
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया।
कति जमा धासु।
बढ़िया सर।
<laughs> निखिल सर ऐसे ही बात होती है मतलब वहां पर।
हाँ जी सर।
तो CUET का आपका सफर कैसा रहा आ, और किन बातों ने आपको इंस्पायर किया कि आपको CUET ही क्रैक करना है?
हाँ।
कैथल हरियाणा, तो हरियाणवी में बात करूं मैं आपसे।
<laughs>
बिल्कुल सर, जैसा आपका मन करे।
क्या हाल चाल छोरे?
वो सर मेरे अकाउंटेंसी में two hundred out of two hundred marks हैं। सर मेरा CUET का जो रिजल्ट था वो भी अच्छा रहा और CUET का सफ़र भी मेरा बहुत अच्छा रहा। खास करके PW के साथ जुड़कर मेरा ये सफ़र बहुत आसान हो गया।
ठीक है, फिर स्टार्ट करते हैं। आज की हमारी मुलाकात CUET Topper mister Devansh Singla से है। देवांश आपका बहुत बहुत welcome. Nikhil sir आपका ही
Welcome welcome
Thank you so much sir, thank you
बहुत स्वागत।
Devansh.
so much.
Devansh कैसा लग रहा है CUET Topper बनके?
बहुत अच्छा लग रहा है सर, डेफिनेटली।
अपनी टॉक्स की शुरुआत में सबसे पहले मैं आपका स्कोर कार्ड जानना चाहूंगा कि आपने सब्जेक्ट वाइज कितना स्कोर किया।
जी सर। सर मेरे अकाउंटेंसी में two hundred out of two hundred marks हैं। सेम इकोनॉमिक्स में टू हंड्रेड, इंग्लिश में one one seventy eight and business study में one ninety one.
वेरी गुड, Very good, चारों सब्जेक्टों में बहुत अच्छा किया।
वेरी गुड यार, तालियां बजती हैं।
तो Devansh आप कहाँ से बिलोंग करते हो, आप कहाँ रहते हो बेसिकली?
Thank you so much sir. सर मैं चीका में रहता हूँ sir, it is near Kaithal in Haryana.
Kaithal Haryana, तो हरियाणवी में बात करूं मैं आपसे।
<laughs>
बिल्कुल सर, जैसा आपका मन करे।
क्या हाल चाल छोरे?
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया।
कति जमा धासु।
बढ़िया सर।
<laughs> निखिल सर ऐसे ही बात होती है मतलब वहां पर हरियाणा में थोड़ी खड़ी लैंग्वेज है, लोग है ना बहुत प्यार से बात करते हैं हरियाणा में, और लोगों को लगता है कि वो बहुत गुस्से में बात कर रहे हैं।
हाँ जी सर। हाँ। हम्म।
नहीं देवांश,
जी सर।
ये एक छोटी मोटी इमेज बन गई है। तो CUET का सफर,
पर सर मुझे नहीं लगता कि देवांश बात करेगा तो ऐसा लगेगा।
हाँ, तो CUET का आपका सफर कैसा रहा और किन बातों ने आपको इंस्पायर किया कि आपको CUET ही क्रैक करना है?
हाँ।
सर मेरा CUET का जो रिजल्ट था वो भी अच्छा रहा और CUET का सफ़र भी मेरा बहुत अच्छा रहा। खास करके PW के साथ जुड़कर मेरा ये सफ़र बहुत आसान हो गया। जी सर।
कैसे PW ने आपकी हेल्प की?
सर PW के सर जो टीचर्स थे सर, टीचर्स ही बेस्ट थे सर। जो मैं वीडियोस देखता था उससे मेरे कोई भी डाउट्स बचते ही नहीं थे सर।
अच्छा,
अरे
वीडियोस के साथ पढ़ने में बहुत मजा आता था सर, मेरे जो कंसेप्ट थे क्लियर हो जाते थे बिल्कुल।
कौन कौन से टीचर से आप पढ़े हो और क्या क्या सब्जेक्ट पढ़े हो?
जी सर। सर मैं निखिल सर से अकाउंटेंसी पढ़ा हूँ, लव सर से इकोनॉमिक्स पढ़ा हूँ सर, आपसे कौशल मैम से इंग्लिश पढ़ा हूँ सर, किशोर सर से जनरल टेस्ट।
तो आपने कौन सा बैच लिया था?
सर मैंने कॉमर्स कॉम्बो लिया था प्रवेश 1.0 में।
अच्छा, जो CUET स्पेशल है,
ओके।
जी सर।
ठीक है। निखिल सर CUET वाला बैच तो बहुत बढ़िया था, वो प्रवेश वाला जो स्पेशली बनाया था, पहली बार बनाया था ना हमने।
हाँ जी, हाँ जी, हमारा पहला साल था और मतलब ये बहुत अच्छा लग रहा है कि मतलब बच्चे फुल आउट ऑफ फुल भी लेकर आए हैं। और पहले बैच में जैसे कई बार होता है ना, लोग सोचते हैं यार पहला बैच है, जुड़े नहीं जुड़े, तो ये सारा एक मतलब एक तरीके से एग्जाम्पल है लोगों के लिए कि भैया जी PW में बेस्ट फैकल्टीज हैं, चाहे पहला बैच लॉन्च करेंगे चाहे दसवां लॉन्च करेंगे, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड तो आप लेकर ही आओगे।
हम्म, हाँ, तो अब आपका टारगेट क्या है देवांश कि आपने अब लाइक CUET बहुत अच्छे मार्क्स से क्रैक कर लिया आपके दो सब्जेक्ट में हंड्रेड परसेंटाइल भी है अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स में।
हाँ।
तो आ, आ, आपके चार सब्जेक्ट के टोटल मार्क्स कितने बन रहे हैं?
सर मेरे चारों सब्जेक्ट में रो स्कोर मेरा 788 बन रहा था 800 में से, लेकिन अब नॉर्मलाइज स्कोर की वजह से 780 मार्क्स बन रहे हैं सर आउट ऑफ 800।
ओके।
780 आउट ऑफ़ 800 आपका नॉर्मलाइज्ड मार्क्स का स्कोर है। और आपका टारगेट कौन सा कॉलेज है?
SRCC sir.
Shri Ram college one of the prestigious college in the Asia. मैं बोलूँगा बहुत बढ़िया कॉलेज है और इंडिया में तो इसके नाम का सिक्का चलता है।
बिल्कुल sir.
एसआरसीसी वाले धुआँ उठाते हैं। जिस तरीके से आपने अपने रिज़ल्ट में धुआँ उठा के दिखाया है और डिजर्व करते हो आप वेल डिजर्व कैंडिडेट हो। बहुत बढ़िया मतलब हमारे दिल में इतनी खुशी आई है आपका रिज़ल्ट देखकर और हमसे पढ़ा हुआ बच्चा मतलब बहुत अच्छे नंबर लेकर आया है सेवन एट्टी बहुत ही ज़्यादा रेपुटेड मार्क्स है इस फ़ील्ड के अंदर।
Thank you so much sir.
कौन सा कोर्स आप एसआरसीसी में टारगेट कर रहे हो?
BCom honours.
BCom honours. Nikhil sir BCom honours तो बहुत बढ़िया करियर ओरिएंटेड सब्जेक्ट है मतलब सिलेबस है उसका।
ग्रेट यार। और सर सबसे बड़ी बात यह है कि सर इन, इनका मतलब ट्वेल्थ का भी रिजल्ट बहुत अच्छा था, बट क्योंकि CUET में प्रिपरेशन कर रहे थे तो उस टाइम शायद ये आए भी नहीं थे, है ना, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है।
हम्म।
जी सर।
देवांश आपके ट्वेल्थ में कितने मार्क्स आए थे?
सर मेरे ट्वेल्थ में 96.4% थे।
तो आ, आपको तो आना चाहिए था रिज़ल्ट सेलिब्रेट करने के लिए।
वो एक्चुअली सर एकदम एकदम वो होता है ना कि अर्जुन की तरह चिड़िया की आँख है, मतलब CUET क्लियर करना है तो पहले उसको क्लियर करेंगे फिर देखेंगे। तो मतलब बच मतलब जो पॉइंट सीखने वाली बात है ना कि डेडिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई बाकी सब चीजें हैं लेकिन अभी मेरा लक्ष्य सामने क्या आ रहा है, CUET आ रहा है।
आपने ट्वेल्थ क्लास की पढ़ाई हाँ।
और ऐसा भी नहीं है कि सर मतलब इनको सीए का भी नहीं है, सीए का भी है, लेकिन ये चाहते थे कि भाई पहले एसआरसीसी जाएँगे, एसआरसीसी में जो भी करना करेंगे। तो लक्ष्य क्लियर है, मतलब होता है ना लोग डाइवर्टेड रहते हैं यार सीए ऐसा जाएँगे वहाँ जाएँगे या ये वाला ऑप्शन चूज करेंगे ये वाला ऑप्शन, भाई ने लक्ष्य चूज किया है और सीधा भेज दिया है। तो ये सबसे प्यारी चीज है जो मुझे लगता है लर्निंग के लिए बहुत जरूरी है। हर स्टूडेंट को ये समझना है। जो एवरेज स्टूडेंट्स होते हैं उनका बेसिक पॉइंट क्या होता है कि दस सवाल पूछेंगे, ये नहीं कि एक सवाल का जवाब है और उस पर सीधा लक्ष्य। तो कुछ बताइए, जैसे जैसे होता है ना कि हम जब जर्नी में आते हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे बच्चे को लगता है कि यार थोड़ा रिलैक्स कर लेते हैं यार थोड़ा घूम लेते हैं, तो how you tackle these things?
और आप ऐसा कुछ बच्चों को
Sir actually मैं पहले थोड़ा सा टेंस था क्योंकि बोर्ड्स की प्रिपरेशन की वजह से मुझे थोड़ा लेट हो गया था आपका बैच ज्वाइन करने में।
हम्म
लेकिन सर मेरा पढ़ाई में ऐसा इंटरेस्ट बना वीडियोस देखकर कि मैंने टू एक्स पे वीडियोस देखता था ताकि मेरा जो सिलेबस था वो कोप अप हो सके।
ओके, यानी ये भी एक पॉइंट कि सर टू एक्स में भी समझ में आ जाता है बच्चों को।
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल आराम से सर।
तो जैसे डिस्ट्रैक्शंस को कैसे अवॉइड करते हैं आप?
सर डिस्ट्रैक्शन मैंने CUET के रिजल्ट से पहले ही अपने एक एम बनाया था कि मुझे एसआरसीसी करना है तो करना है, तो इसलिए मैं पहले ही अपना मोटिवेटेड होकर चलना था कि कहीं पे मुझे डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है।
हम्म।
बेशक थोड़ा एंजॉय करना है लेकिन मुझे कहीं पे भी अपने स्टडी से कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है।
अच्छा, मतलब बीच बीच में आपने अपने लिए जो चिल एक्टिविटीज होती हैं, जो पीस एक्टिविटीज हैं वो भी की हैं।
जी सर, जी बिल्कुल सर।
तो क्या शौक है आपके?
सर क्रिकेट खेलना सर, दोस्तों के साथ घूमना सर, ट्रिप्स।
अरे वाह यार, ये ये मेन पॉइंट है, मेन क्रक्स यही है कि बच्चे ये समझें कि अगर कोई टॉप करा तो इसका मतलब ये नहीं है जैसे ना बच्चे यही सोचते हैं अरे ये तो पढ़ाकू होगा यार, किताबी कीड़ा हो गया होगा, दीमक बन गई, बस चाट गया पूरा।
जी सर।
लेकिन सच ये है कि हर कोई पीस एक्टिविटी करता है तभी वो चीयरफुल एक्टिविटी मतलब चीयरफुल इवेंट्स भी बनते हैं जहां पर आप अच्छे मार्क्स लाते हो। वेरी गुड यार।
लेकिन मैंने हर दिन की अपनी एक लिमिट बनाई थी सर कि इससे इतनी स्टडी तो करनी है तो करनी है सर।
हम्म, ग्रेट यार, ग्रेट। तो आपका टाइम टेबल शेड्यूल क्या था, कुछ बता सकते हैं?
सर मैंने अपने टाइम टेबल को रिजिड नहीं रखा, मतलब उसे फ्लेक्सिबल बनाया था, लेकिन मेरी एक लिमिट थी कि मुझे आज 5 वीडियोस, 6 वीडियोस, 14 आवर की वीडियोस ही देखनी है, इतने चैप्टर कंप्लीट करने हैं।
अच्छा, ओके, मतलब ये नंबर आवर्स की जगह नंबर ऑफ वीडियोस के बेसिस पर है।
जी सर, कभी नंबर ऑफ वीडियोस, कभी number of topics।
Okay, that is also great.
Ji sir, मैं सब्जेक्ट वाइज बनाता था कि मुझे आज इतना सब्जेक्ट कवर करना है। जी सर।
ये तो बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी है, मतलब एक स्टेबल टाइम टेबल जिसके पास नहीं बनता हो वो अपना फ्लेक्सिबल बनाओ, और बहुत बढ़िया बनाया आपने कि हाँ भाई मुझे
ठीक है, तो हम्म,
जी सर।
इतना सिलेबस कंप्लीट करना है आज, चाहे मैं इसको चार घंटे लगातार पढ़ के करूं या दो दो घंटे की दो किस्तों में करूं या एक एक घंटे की चार किस्तों में करूं।
गैप लेकर करूँ। जी सर। बिल्कुल सर। सर मैं एक सब्जेक्ट को लेता था और उस सब्जेक्ट को कंप्लीट करता था।
मतलब एक
जैसे अगर मैंने टारगेट बनाया कि मुझे एक सब्जेक्ट का एक चैप्टर कंप्लीट करना है, चाहे उसके 5 वीडियोस हो, 6 वीडियोस हो।
देवांश
तो सर देखो ये भी एक चीज है कि भाई लोग कहते हैं ना कि चार सवाल पूछते थे सर टाइम टेबल बनाऊं, सब पांच बजे उठूं, रात को उठूं, भाई लक्ष्य बनाओ पूरा करो, बस जो भी लक्ष्य बनाओ उसको पूरा करो, चाहे बीच में आधे घंटे ब्रेक लो ना लो, ये इंपॉर्टेंट नहीं है।
टारगेट बनाया था सर मैंने। जी सर।
देवांश आप दूसरे स्टूडेंट्स को क्या बताना चाहोगे? मतलब एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आपसे पूछना चाहूंगा इस टॉपिक के बारे में बताना कि ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस CUET की तैयारी में मैटर करता है या नहीं करता?
100% मैटर करता है सर। जितने भी डोमेन के सब्जेक्ट्स हैं उसमें सी जो अपना ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट है वो बिल्कुल मैटर करता है। अगर ट्वेल्थ क्लास में हमारे जो बेसिक्स हैं वो क्लियर हैं, इलेवेंथ के भी बिल्कुल कुछ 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 कंसेप्ट हैं जो CUET में आते हैं, अगर वो भी हमें अच्छी तरह से क्लियर है तो CUET सर कोई बड़ी बात नहीं है सर।
हम्म।
हम्म।
CUET में सिर्फ सिर्फ हमें उसी टॉपिक्स को एक बार पॉलिश करना है और कुछ भी नहीं है सर।
कौन से पढ़ाई की आपने ट्वेल्थ में?
अच्छा देवांश, आपने जीटी की तैयारी कैसे की या इंग्लिश की तैयारी कैसे की? क्योंकि अभी तक मतलब चलो चलो हम इंग्लिश भी ले रहे हैं लेकिन इससे पहले नहीं ले रहे थे, तो फिर उसकी तैयारी कैसे हुई? क्योंकि इसके लिए तो इलेवन ट्वेल्थ में तैयार होते नहीं है व्यक्ति।
बिल्कुल सर। सर मैंने इंग्लिश की और जीटी की तैयारी एक नई तरीके से शुरू की थी क्योंकि उसका मैंने पहले कुछ भी नहीं किया था।
हम्म।
तो मैं पूरी तरह से सर वीडियोस पे जो आप लेक्चर्स आते थे उन पर सर डिटरमाइंड था कि मुझे वो लेक्चर अच्छी तरह से करने हैं। उसके बाद उसी के मैं मैम यूट्यूब पे भी वीडियोस चलते थे, मैं वो वाली वीडियोस भी देखता था।
हम्म, गुड यार, गुड। यानी मतलब जो हुआ है कि जीटी एकदम से नया पड़ेगा तो उसको कैसे करेंगे, तो ये भी है कि भैया जी अगर आप लास्ट के महीने में भी तैयारी करते हो तो उसमें भी मार्क्स आ जाएंगे।
कौन से बोर्ड से प्रिपरेशन की आपने?
जीटी में शायद आपके कितने हैं?
जीटी में सर मेरे 216 मार्क्स है सर, आउट ऑफ 250।
ओके ओके, मतलब काफी सही है यार ये, है ना। तो ऐसा भी कुछ वो नहीं है कि यार जीटी पहले से नहीं किया तो बच्चे बहुत घबराते हैं कि अरे यार जीटी किया नहीं है यार, क्या करें अब, कैसे होगा, नया सब्जेक्ट है। तो भाई घबराने का नहीं है, करने का है, सीधा पॉइंट।
ये है सर जीटी में बस हमें जनरल नॉलेज की तैयारी करनी है, बाकी एलआर और क्वांटिटेटिव बहुत अच्छे से तैयारी हो सकती है।
और बिजनेस के लिए, क्योंकि बिजनेस में बहुत थ्योरी होती है, लव सर का सब्जेक्ट भी बहुत थ्योरेटिकल है, तो इसको कैसे किया?
हाँ सर, बिजनेस स्टडी में क्या था कि मैंने ट्वेल्थ क्लास में भी एनसीईआरटी फॉलो की थी, क्योंकि मुझे ट्वेल्थ क्लास में भी मुझे एनसीईआरटी बहुत अच्छे से कर ली थी, तो बस मुझे CUET में उसको दोबारा से पॉलिश करना था।
Okay great,
मैंने दोबारा एनसीईआरटी पढ़ी, उसको दोबारा रिवाइज किया।
okay okay okay. और फिर दिशा मैम न्यूमेरिक्स और ये सब बनाती हैं वो टेक्निक्स?
जी सर, मैंने वो भी जो मैं मैम ने टेक्निक्स बताई, शॉर्टकट्स बताए चीज़ों को याद करने का, जो मेन मेन चीज़ें बताई कि आपको ये चीज़ आ सकता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैंने उन, उन चीज़ों को बहुत अच्छे से रिवाइज किया था सर।
मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा और आप जल्दी जल्दी उसका जवाब देने की कोशिश करना, ठीक है? दो तीन ही क्वेश्चन आपसे पूछने वाला हूं।
बिल्कुल सर।
तो देवांश सिंगला जी जो CUET के टॉपर हैं, आपसे मैं पूछता हूं कि CUET की तैयारी के लिए एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट है या कोई दूसरी बुक इंपॉर्टेंट है?
एनसीईआरटी, एनसीईआरटी
ऑनलाइन कोचिंग या ऑफलाइन कोचिंग?
बोथ, जिसमें भी बच्चे को अच्छा लगे।
टाइम टेबल रिजिड होना चाहिए, फ्लेक्सिबल होना चाहिए?
फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल।
सुबह जल्दी उठना चाहिए या नहीं उठना चाहिए?
सर टाइम टेबल के अकॉर्डिंग, जिस बच्चे को रात को पढ़ना अच्छा लगता है वो रात को पढ़ सकता है, सुबह अच्छा लगता है तो सुबह पढ़ सकता है।
वेरी गुड। तो बच्चे अपने बोर्ड की तैयारी पे ज्यादा फोकस रखें या शुरू से ही CUET को टारगेट बना के चलें?
जनरली रात को पढ़ता था सर। सर एक्चुअली ये दो गोल्स हैं, अलग अलग गोल्स नहीं है, वो सिलेबस भी सेम है। अगर आप उसी सिलेबस को अच्छे से फॉलो करते हो तो कुछ भी मतलब मुश्किल नहीं है। बोर्ड्स भी किया जा सकता है और CUET भी किया जा सकता है।
मतलब पहले बोर्ड पे फोकस रखें और फिर CUET का पेपर आ जाए तो CUET के पैटर्न में तैयारी करनी शुरू कर दे ताकि CUET आसानी से क्रैक हो जाए।
बिल्कुल सर, मैं कहता हूँ स्टार्टिंग से उसे ऑब्जेक्टिव तरीके से पढ़ने पर अगर ज्यादा फोकस करें, क्योंकि सर अब हर जगह CUET चलता है सर। CUET
हम्म
हाँ, मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि जब आप ट्वेल्थ की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी करते चलें।
इंपॉर्टेंट है। जी सर।
हम्म।
और सर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ हमारे कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं, फिर बोर्ड्स में भी मतलब स्कोर करना कोई बड़ी बात नहीं है सर।
अच्छा, जो CUET में क्वेश्चन पेपर आया था उसमें जो एमसीक्यू वाले क्वेश्चन थे उसमें असर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चन आए थे?
जी सर। नहीं सर।
तो जो ओवरऑल एग्जाम थे, आपने ओवरऑल बताना जितने भी आपने कॉमर्स के CUET के पेपर दिए हैं, और उसमें सिंपल था पेपर ज्यादा या एवरेज था या डिफिकल्ट था या कितना परसेंट एवरेज था, क्या बोल सकते हो?
मैंने तो एग्जाम को आकर इजी कहा था सर, लेकिन मेरे सब्जेक्ट जो मेरे फ्रेंड्स थे जिन्होंने सेम शिफ्ट में दिया था उन्हें थोड़ा मॉडरेट लगा था, मॉडरेट हार्ड, लेकिन मुझे इजी लगा था सर।
हम्म
पेपर काफी इजी था सर, डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे हुए थे।
यार
ओके।
आपकी बात सुन के ना कोई भी दूसरा बच्चा ये बोलेगा कि भैया ये तो टॉपर है, इसको तो सब कुछ आसान ही लगेगा, इसके तो सौ में से सौ नंबर आए हैं। आपका मतलब वो थॉट जाती है कहीं पर कि जिस बच्चे के पूरे नंबर नहीं आते तो उसको पेपर कैसा लगता होगा?
सर मैंने मेजोरिटी ऑफ से फ्रेंड से पूछा था, लेकिन उन्हें भी पेपर बहुत आसान लगा था।
आसान ही लगा था।
बिल्कुल सर, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे हुए थे सर, और जिनके थोड़े कंसेप्ट क्लियर हैं सर वो बहुत आसानी से उस क्वेश्चन पेपर कर सकते हैं।
तो, तो बच... हम्म, हम्म।
अच्छा देवांश, जैसे आपके भी दोस्त होंगे, उनके मार्क्स कम आते हैं या फिर कुछ रह जाते हैं, तो आप क्या फील करते हो कि क्यों कम आते हैं या क्या है आपका इस पे टेक क्या है?
सर हो सकता है कई बार सर एग्जाम में बैठते बैठते कई बार दिमाग में टेंशन हो जाता है सर, कई बार ध्यान नहीं होता, हम क्या करते हैं ए क्वेश्चन करना होता है बी कर देते हैं। ये भी बहुत सारे माइनर मिस्टेक्स हो सकती हैं सर, जिसकी वजह से रिजल्ट डाउन जा सकता है।
हम्म।
ओके, तो इसको कैसे टैकल करें, मतलब अगर आपके एडवाइस?
कॉन्सेंट्रेट से उसको पूरा कॉन्फिडेंस से हमें पेपर में बैठना है सर, ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान हम पेपर पे लगा सकें।
हम्म।
हम्म, और फिर प्रैक्टिस भी।
बिल्कुल सर, प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है सर, प्रैक्टिस करना, क्योंकि सर मैंने इतनी डीपीपी सॉल्व कर दी थी, जैसे ही मैंने बैच लिया था, जैसे ही मेरा वो चैप्टर कंप्लीट होता था और या वीडियो कंप्लीट होती थी, मैं साथ ही डीपीपी करता था।
हम्म।
तो डीपीपी करने के बाद मेरे को एमसीक्यूज की काफ़ी प्रैक्टिस हो चुकी थी, तो काफ़ी कॉन्फिडेंस है सर।
ग्रेट, वही वही। हम्म, ग्रेट ग्रेट ग्रेट।
जी सर। बल्कि सर जब मैं एग्जाम में क्वेश्चन कर रहा था तो मुझे काफ़ी क्वेश्चन दिखे हुए लग रहे थे कि ये क्वेश्चन तो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ।
हम्म।
वाह यार, वाह।
तो
वही ना, इसलिए भी
डीपीपीज में सर।
CUET
जरूरी है कि अगर आपको मार्क्स लाने हैं तो थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी। जैसे हम डीपीपीज भी दे रहे हैं, क्लास में भी करा रहे हैं, अगर आपने सब कर लिया तो कई बार ऐसा होता है कि डिट टू डिट क्वेश्चन लगते हैं, तो आपका टाइम भी सेव हो जाता होगा।
बिल्कुल सर, बिल्कुल। बिल्कुल सर।
तो अगर किसी क्वेश्चन में ज्यादा टाइम लग रहा है तो वो एडजस्ट भी किया जा सकता है।
हम्म।
जी सर।
हम्म। तो घर में कितने लोग हैं आपके देवांश जी?
ग्रेट। <laughs>
सर फाइव मेंबर्स हैं, मैं, मेरे सिस्टर, मम्मा, पापा और दादी जी।
फाइव। हम्म।
सबको हमारा प्रणाम बोलना, नमस्कार
अच्छा अच्छा।
बिल्कुल सर।
बोलना।
हाँ, सबको हमारी तरफ से नमस्ते देना। तो घर के अंदर मतलब ऐसा कभी इन्वायरमेंट रहा हो कि आपको कोई ऐसी टेंशन या ऐसी कोई प्रॉब्लम की लगता है कि यार ये मेरी पढ़ाई को डिस्ट्रैक्ट कर सकती है, और फिर भी आपने उसको मैनेज किया हो?
नो सर। नहीं सर, मेरे पेरेंट्स भी काफ़ी सपोर्टिव थे सर मेरी स्टडी को लेकर, तो मुझे कभी ऐसा नहीं लगा कि मेरी कहीं स्टडी कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है सर, तो फिर मुझे ऐसा माहौल नहीं मिला सर।
दीदी से लड़ाई नहीं हुई?
नहीं सर, नहीं।
पक्का?
कोई मजाक में भी नहीं हुई?
सर।
अच्छा, फिर तो बहुत बढ़िया बात।
अरे लड़ो फिर लड़ो, <laughs> उसका अलग मजा है।
तो हमारे आ,
मेरी दीदी भी सर एमबीबीएस कर रहे हैं सर।
ओके, अच्छा फिर तो
अच्छा, एमबीबीएस कर रही हैं,
जी सर, तो यहाँ घर पर नहीं है ना।
यार फिर तो हुई होगी लड़ाई कि बेटा भाई तू साइंस लेगा, साइंस लेगा, कॉमर्स कैसे ले सकता है?
फिर तो वो दो मिनट में इलाज कर देगी भाई तेरा।
वो घर पर नहीं है ना सर।
<laughs>
<laughs>
सही है।
तो ये वाला द्वंद नहीं हुआ कि यार कॉमर्स क्यों ले रहा है, साइंस ले, तुझे वापस एमबीबीएस बनना है, डॉक्टर्स में तो ये फेमस है।
तो अरे वो जानबूझ के डॉक्टर बनी है ना।
सर मेरा एक्चुअली स्टार्टिंग से कॉमर्स में काफ़ी मेरा इंटरेस्ट था सर, मैथमेटिक्स में, कॉमर्स में, अकाउंटेंसी में, इनमें काफ़ी इंटरेस्ट था सर।
अच्छा अच्छा, ग्रेट यार, ग्रेट।
हम्म।
हाँ सर।
और सिस्टर का इंटरेस्ट था देवांश में कि इसको अगर कोई बीमारी हुई तो इंजेक्शन मैं ही ठोकूंगी,
<laughs>
इसलिए वो डॉक्टर बन गई।
वाह यार।
चलो, हमारे CUET topper mister Devansh Singla प्रवेश बैच को ज्वाइन करके CUET की तैयारी की आपने, वहां पर ऑनलाइन क्लासेस देखी आपने, उसके साथ साथ आपने बताया कि आपने प्रॉपर तरीके से स्केड्यूल बनाकर आपने डीपीपी सॉल्व करी है, टेस्ट अटेम्प्ट किए हैं।
बिल्कुल सर। बिल्कुल सर। जी सर।
इसके अलावा क्या, कैसे प्रवेश बैच ने आपकी हेल्प करी कि आप अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स में सौ सौ परसेंटाइल लेकर आए हो?
सर एक्चुअली क्या हुआ, वीडियो से मेरे each and every concept clear हो गए, मुझे कंसेप्ट्स को जो पॉलिश करना था, जो मुझे काम था वो सारा क्लियर हो गया। उसके अलावा डीपीपी ने मेरे कॉन्फिडेंस को काफी बूस्ट किया।
हम्म।
उसके अलावा सर काफी टाइम बच गया था, मेरी वीडियोस एक्चुअली पहले खत्म हो गई थी, तो मैंने सारे एनसीईआरटी को अच्छे से रीड किया। टीचर्स ने जो जो बताया कि आपको ऐसे करना है तो मैंने वैसे ही किया।
हम्म। निखिल सर के बारे में, निखिल सर के बारे में कोई राज की बात बताओगे जो ये वीडियो के अंदर कुछ अतरंगी सा करते हैं और यहाँ अभी कर नहीं रहे हैं?
एक बिग सोर्स ऑफ मोटिवेशन था सर। सर हंसने के लिए सर बहुत मोटिवेट करते थे सर, बहुत ज्यादा।
हाँ।
ये काफी अच्छा लगता, मतलब बिल्कुल स्ट्रेस से रिलीव हो जाते थे।
हम्म।
सर हमारा तो मोटो ही है, शायद आपको पता ही है।
जी sir.
हाँ।
क्या है हमारा motto Devansh?
Have smile spread smiles.
Yes,
<laughs> भाई और
गुड यार। और चेहरे पे स्माइल देखो कितनी क्यूट लग रही है इसके।
दिशा Ma'am के बारे में एक चटपटी सी बात कह दो
Thank you sir.
हाँ,
मैम भी काफी अच्छे थे सर,
कि उन्होंने बहुत बढ़िया थी, हैं?
बहुत अच्छे थे सर।
और हमारे एजुकेटर
अच्छा।
एनसीईआरटी के टॉपिक को इस तरह से पॉलिश किया था तो कि मैं कुछ भी भूल ही नहीं पाया सर।
भाई, वाह।
हम्म।
और फिर मेन खास आदमी एजुकेटर भाई, इनके बारे में।
जी सर, हमारे एजुकेटर सर, सर की वीडियो तो मैं अब भी देखता हूँ सर, क्योंकि मैं सीए फाउंडेशन की तैयारी कर रहा हूँ, तो मैं सर की वीडियो देखता हूँ अपने इकोनॉमिक सब्जेक्ट के लिए।
हम्म।
वेरी गुड, वेरी गुड भाई। सीए फाउंडेशन की भी तैयारी कर रहे हो आप, दिसंबर टारगेट कर रहे हो?
और सर आपको, सर आपको, हाँ
यस सर, दिसंबर का अटेम्प्ट सीए फाउंडेशन।
डेट शीट आ चुकी है,
सब वही तो मैं कहिए कहिए।
24, 26, 28 और 30 को पेपर है।
जी सर, जी सर।
कौन सा बैच ज्वाइन किया हुआ आपने?
सर मैं एक्चुअली चाणक्य बैच से पढ़ता हूँ सर, यूट्यूब वीडियोस।
अच्छा, मैं आपको बता दूं आपके रेफरेंस के लिए, चाणक्य का बैच वैसे अभी बहुत समराइज्ड है, मतलब कि बहुत फास्ट ट्रैक पे अगर आपको चीजें पढ़नी हो तो आपके लिए बहुत बढ़िया बैच है।
जी सर। जी सर।
और एक दो चीजें और, आ, क्योंकि हमारी बात ही हो रही है, तो जैसे आपने इलेवेंथ क्लास के अंदर लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन पढ़ा होगा, ठीक है, चाणक्य बैच में भी वैसे ही पढ़ाया हुआ है, क्योंकि आप, अब मैं आपको रियल टच दे रहा हूं, लेकिन सीए फाउंडेशन में ना लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन वैसा नहीं है।
जी सर। जी सर। टारगेट बनाया कि जैसे मेरी डीयू की क्लास की 16 अगस्त से स्टार्ट है, तो मैं उससे पहले अपना सारा सिलेबस कंप्लीट कर लूँ, क्योंकि मेरा 50% सिलेबस हो चुका है, मैथ्स और इकोनॉमिक्स की बुक हो चुकी है सर।
हाँ,
तो फिर मैंने ये टारगेट बनाया था कि मैं पहले अपना सारा सिलेबस कंप्लीट कर लूँ, उसके बाद MTP, RTP, previous year questions और सारी रिवीजन।
ये फिर ये लॉ के लिए, क्योंकि लॉ एकदम अलग पड़ता है, तो इसके लिए कोई तैयारी की है आपने?
सर मैंने अभी तक लॉ का सब्जेक्ट शुरू नहीं किया एक्चुअली, क्योंकि मेरा मैथ का सब्जेक्ट हो चुका है और मैं इकोनॉमिक्स पे भी हूँ।
ठीक है, हाँ जी।
मैं बीच में घुसना चाहूंगा इस चीज के, क्योंकि आपने बहुत सही प्लान किया है। निखिल सर, पता है क्यों बीकॉम
जी सर।
हम्म, हम्म।
ऑनर्स के ऑप्ट करने वाले हैं, तो बीकॉम ऑनर्स जब ऑप्ट करेंगे ना तो अकाउंट्स और लॉ तो वहीं पढ़ रहे होंगे रेगुलर,
जी सर, बिल्कुल।
हम्म, ये भी बात सही है।
है ना, और जो मैथ्स है सीए फाउंडेशन की वो अलग है, वो वाली मैथ्स ये बीकॉम ऑनर्स में नहीं पढ़ रहे होंगे।
जी सर।
हम्म।
बहुत अच्छा किया। और इकोनॉमिक्स में भी आपका बीसी के टाइप चीज होती है और कुछ कॉन्सेप्ट है वो बीकॉम ऑनर्स से बिल्कुल ही अलग है।
अच्छा।
काफी बार तो एक बच्चे को लगता है कि मैं कॉलेज की पढ़ाई कर रहा हूं, साथ में सीए फाउंडेशन भी कर रहा हूं, तो वो टीचर को जज करने लग जाते हैं कि कॉलेज के अंदर तो ऐसा चल रहा है और आपने ऐसा पढ़ा दिया।
हम्म। हम्म।
एक्चुअली क्या है भाई, जो सीए फाउंडेशन की, अ, स्टडी मटेरियल बनाया हुआ आईसीएआई ने, उसकी लैंग्वेज थोड़ी सी डिफरेंट है और कहीं कहीं कॉन्सेप्ट में भी थोड़ा ऊपर नीचे हो रखा है, ठीक है। तो हमें उसकी ही बात माननी पड़ती है। अगर आपको सीए के एग्जाम देने हैं तो आईसीएआई की प्रॉपर गाइडलाइन को फॉलो करना होगा। खैर वो बातें आपने बहुत अच्छी लिंक कर दी यहाँ पर। निखिल सर, ये तो करिश्मे वाली बात हो गई कि बच्चे ने CUET के लिए प्रिपेयर किया, यहाँ पर बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर किए हैं, दो सब्जेक्ट में 100 आउट ऑफ 100 परसेंटाइल भी इन्होंने स्कोर किया है, 200 में से 200 नंबर आए ऑब्वियसली।
हम्म। हम्म।
फिर सीए फाउंडेशन की भी तैयारी कर रहे हो। अ, देवांश, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज थे, और आपका मैसेज उनके लिए बहुत बहुत नंबर वन काम आएगा कि ट्वेल्थ क्लास के बाद CUET की प्रिपरेशन करें या सीए फाउंडेशन की प्रिपरेशन करें, वो कंफ्यूज है। आपने इस कंफ्यूजन को दूर कैसे किया, तालमेल कैसे बिठाया इसमें?
सर ये तो बिल्कुल क्लियर था क्योंकि CUET एग्जाम पहले होता है सर, तो मैंने पहले CUET पे फोकस किया था कि एक अच्छा कॉलेज मिल सके, कॉलेज के साथ साथ मैं सीए करता रहूँ। तो मैंने ये प्लान बनाया था कि जैसे ही मेरे CUET एग्जाम कंप्लीट होंगे तो मैं सीए फाउंडेशन की तैयारी शुरू कर दूंगा।
सर मुझे ना जो इस बंदे में सबसे अच्छी चीज लगती है पावर ऑफ डिटर्मिनेशन, मतलब मैंने डिसाइड कर लिया मुझे करना है। जैसे मेरी बात हुई कि बहुत सारे बच्चे अभी भी मैसेज करते हैं, जैसे ट्वेल्थ में जो भी हैं कि भैया हमें यार अगर हमने जून का अटेम्प्ट नहीं दिया तो हमारा अटेम्प्ट काउंट तो नहीं होगा, फ्यूचर में जाके क्या होगा क्या नहीं होगा।
हम्म।
तो इसके पास सबसे अच्छी चीज ये है कि भाई मुझे पहले CUET सामने है, उसको फोड़ूंगा, उसके बाद दिसंबर में जाकर सीए का फोड़ूंगा, बात खत्म। कोई जो होता है ना थॉट्स, क्योंकि आप जितना सोचते हो थॉट्स उतने आपको डाइवर्ट करते हैं। भैया थॉट सोचना ही नहीं है, मुझे ये करना है, ये करना है, ये करना है। और पावर ऑफ डिटर्मिनेशन के लिए सबसे जरूरी चीज है, क्योंकि जितने थॉट लाओगे आप उतनी ही प्रॉब्लम आएगी। और ये भी कोई फर्क नहीं पड़ता कि अटेम्प्ट किसका कितना है, अगर मैं जून में करता हूँ तो क्या होता है, दिसंबर में करता हूँ तो क्या, भाई सीए बन गया, नाम के आगे सीए लग गया, साइन आप नहीं करना है।
हम्म।
बिल्कुल सर।
तो ये बहुत अच्छी चीज है।
आपने क्या सोच रखा है कि सीए के साथ आप रेगुलर कॉलेज को कैसे मैनेज कर पाओगे?
सर ये डाउट मेरे दिमाग में भी था, लेकिन सर मुझे ये था कि अगर एसआरसीसी मुझे मिलता है तो मुझे छोड़ना नहीं है, चाहे उसके लिए कितनी भी मेहनत लगे, मैं दोनों चीज़ों को साइड बाय साइड करूंगा।
अच्छा।
उसी के लिए सर मैंने एक प्लान बनाया कि क्यों ना सीए फाउंडेशन का सिलेबस मैं कॉलेज में जाने से पहले ही कंप्लीट कर दूं, ताकि
हम्म।
हम्म।
कॉलेज में जाने के बाद कॉलेज प्लस उसकी रिवीजन करनी हो सीए फाउंडेशन की।
हम्म।
और सर यहाँ एक और कॉन्सेप्ट आता है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, कि सर आपने जो डिसाइड कर लिया है ना उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करो, उसकी कोई ना कोई कॉस्ट तो लगेगी, तो
बिल्कुल सर।
हम्म।
उस कॉस्ट को इग्नोर करो। अभी जो आपको अपॉर्चुनिटी दिख रही है जिसको आप चाहते हो पकड़ना, वो आपकी अपॉर्चुनिटी थी, वो पकड़ो, कुछ ना कुछ तो छूट ही जाएगा। तो भैया उसके बारे में सोच के टेंशन मत लो।
हम्म। देवांश, वैसे तो आपको एसआरसीसी कॉलेज मिल जाएगा बीकॉम ऑनर्स, और अगर मान लो थोड़े से ऐसे चांसेस रहे कि मान लो नहीं मिल पा रहा, तो दूसरी प्रेफरेंस क्या है?
तो सर हंसराज College.
Hansraj college economics honours के लिए बहुत माना जाता है, बहुत ज्यादा माना जाता है।
जी सर। जी सर।
हम्म।
अच्छा, और बीकॉम ऑनर्स के लिए भी बहुत माना जाता
जी सर मैं बीकॉम ऑनर्स ऑप्ट करना चाहूंगा क्योंकि मेरे सीए फाउंडेशन से भी सिलेबस मैच हुआ।
है। हाँ, ये बात आपने बहुत बढ़िया करी।
तो ये भी देखो कि कितना इन्फॉर्म्ड है ये, मतलब इसको पता है कि क्या है क्या नहीं है।
प्लस पॉइंट मेरे को आपसे मतलब इतना मजा भी इसलिए आ रहा है क्योंकि श्रीराम कॉलेज में मैंने भी जाकर एक साल पढ़ाई की है, और दूसरी बात अगर आप यहाँ पर आ जाओगे तो मैं श्रीराम कॉलेज के पास ही रहता हूँ, ये बात भी आपको बता देता हूँ। <laughs> फिर आपसे मिला भी करूंगा, चाय की टपरी पे आपको चाय पिलाऊंगा, आपकी कैंटीन में आऊंगा, कॉलेज में देखना क्या अरे धुम्मा है
बिल्कुल सर।
सर ये गलत बात है सर, अकेले अकेले जाओगे मैं कहाँ हूँ फिर?
आप भी आना सर।
सर, आपको पहले लेने आएंगे।
सर जब, हाँ ये भी ठीक है।
<laughs> तो मैं बहुत मिस करता हूँ एसआरसीसी की कैंटीन, वो फोटोकॉपी की शॉप, वो हमारा लॉबी, वो एनवायरनमेंट।
<laughs>
फिर आपके साथ आके दोबारा से एक बार उसको कहते हैं ना,
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
जी भाई।
नोस्टाल्जिया आ जाएगा।
सर मैंने तो देखा भी नहीं है सर, इसी बहाने देख लूंगा मैं।
हाँ, तो बहुत मजेदार, हमने एसआरसीसी के अंदर बहुत यादें हैं, फेस्ट कराए हुए हैं, आ, जरीन खान बुलाई थी, रणबीर कपूर बुलाया था, और उस टाइम सर एक बाइक आती थी, वो हीरो होंडा की, अजय देवगन टाइप आज भी आती है, वो इम्पल्स नाम है, ऐसा सा टायर होता है। हमने उसका इवेंट कराया था कॉलेज के अंदर, मतलब बहुत सारी यादें हैं। हनी सिंह बुलाया, सामने रामजस कॉलेज है थोड़ा सा पास में ही, वो हनी सिंह के साथ मैंने स्टेज शेयर किया, नाचा हनी सिंह के साथ मैं। <laughs> वहां पर मतलब भगदड़ मच गई, झगड़े वगड़े बहुत हो जाते हैं दिल्ली के अंदर।
क्या बात है सर।
जब भगदड़ वगदड़ मच जाती है तो इन्वायरमेंट थोड़ा अजीब सा हो जाता है, वो शो फिर जल्दी।
नहीं सर, अपना छोरा डिटरमिन्ड है, जहां ऐसा कुछ होगा ही नहीं।
क्या यार देवांश भाई, पुरानी बातें याद दिला दी।
<laughs>
अच्छी बात है सर, पुरानी बातें तो याद करनी चाहिए।
हाँ।
<laughs> सही है, अब तो मिलने का मौका भी मिलेगा, मतलब फेस टू फेस भी हम मिल लेंगे अगर आप यहाँ पर आओगे।
बिल्कुल सर।
आ, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। आपने अपनी स्टडी की जर्नी,
मैं तो खुद को बहुत लकी महसूस कर रहा था कि मैं अपने टीचर्स को देख पाया सर, उनसे बात कर पाया।
अरे वाह।
अरे देख पाया, बात कर पाया।
वरना जब भी आपकी वीडियोस देखता सर, मैं यही विश करता था कि आप मैं मिल सकूं।
आप एसआरसीसी में आओगे ना इधर, मैं आपको सारे टीचर से मिलाऊंगा, सबके पास लेके जाऊंगा, सबके साथ ब्रेकफास्ट कराऊंगा।
जी सर। ओके सर, डन। बिल्कुल सर।
हाँ सही बात है।
बढ़िया, तुम्हारा संडे फ्री होगा, उस संडे वाले दिन देखना जरा।
और फिर लास्ट में आप कुछ बताना चाहेंगे, कुछ स्पेशल एडवाइस या कुछ भी ऐसी बात जो कि खासकर एवरेज बच्चों के लिए जो सोचते रहते हैं, कंफ्यूजन में रहते हैं।
सर एवरेज बच्चों को पहले तो कॉन्फिडेंस होना चाहिए सर कि जो आप टीचर ले रहे हो सर, जो फैकल्टीज है वो बिल्कुल बेस्ट है, आपका कोर्स भी बेस्ट है सर, आपका प्लेटफॉर्म भी बेस्ट है, बिल्कुल मोस्ट अफोर्डेबल और बेस्ट टीचर्स हैं सर।
हम्म, हम्म,
उसके साथ मुझे लगता नहीं सर कोई शंका बाकी बचेगी, लेकिन सर आप उसके साथ एनसीईआरटी जरूर करिए, एनसीईआरटी को रिवाइज करिए और बाकी टीचर्स की स्टडी तो बेस्ट है ही।
हम्म, ठीक है यार, थैंक यू यार देवांश, मतलब बात करके बहुत ही बहुत ही अच्छा लगा।
हम्म
आपका एटीट्यूड, जो पावर ऑफ डिटर्मिनेशन की बात है वो मतलब मुझे लगता है सबको ही सीखनी चाहिए। और बीच में चिल एक्टिविटी वो भैया सबसे कंपल्सन है, क्योंकि पढ़ाई करते करते एक ना एक टाइम आप थक ही जाएंगे, क्योंकि हम भी एक इंसान है, मशीन तो है नहीं।
जी सर। जी। सर, ऐसी इफेक्टिविटी भी नहीं होती सर, अगर आप सारा दिन पढ़ रहे हो, सिर्फ पढ़ ही रहे हो, बुक्स करो, तो इफेक्टिविटी भी नहीं होगी सर उससे। मैंने एक बैलेंस किया था सर कि ताकि सब कुछ कर सकें।
हम्म
ओके, सो मैं तो ये कहूंगा आने वाले कॉमियंस देखिए, सीखिए और आप भी यहाँ पर आइए।
कई बार
<laughs>
बच्चों को पता नहीं होता कि उनके अंदर क्या पावर है। मुझे जो आपके अंदर बहुत सारी पावर है, बहुत सारी खास बातें हैं।
हम्म,
एक बहुत अच्छी बात आज बात करने में पता लगी, आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है ना तो आप उसका स्ट्रेट फॉरवर्ड इंस्टेंट आंसर देते हो। आपके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी नहीं है, और शायद इस बात को आप रियलाइज ना कर पाओ, लेकिन जब बहुत सारा क्राउड सामने होगा और कॉम्पिटिटर्स होंगे ना आपके, तो ये बात आपके अंदर दूसरों से अलग दिखाई देगी,
अलग, बिल्कुल सही,
Thank you so much sir, thank you so much.
Different हो दूसरों से, और ये डिजर्व करते हो आप, इसलिए आप यहां तक पहुंच भी गए।
पहुंचे।
समझ रहे हो, आपने सब्जेक्ट में टॉप किया है, आपने पढ़ाई अपनी रूटीन वाइज अपने हिसाब से फ्लेक्सिबल स्केड्यूल बनाया है, आप खुद ही एक एग्जांपल हो जो आप चीजों को खुद मैनेज कर सकते हो। सबसे बड़ा रोल आपका खुद अपने दिमाग का है, आपकी डिटर्मिनेशन का है, जैसा कि निखिल सर ने बताया। फिर बाद में टीचर्स आते हैं, ठीक है, जो आपको सिर्फ एक पेट्रोल देते हैं, कार तो तुम्हारी है, समझ
हम्म,
बिल्कुल सर।
रहे हो, वो फ्यूल बन के आगे तुम्हें ले जाते
देखिए सर, कार में पेट्रोल भी बहुत जरूरी है सर। मैं तो ये मानता हूँ कि अगर कहीं पे मेरा सक्सेस हुआ है, कुछ हार्डवर्क किया है, तो उसके पीछे टीचर्स का भी बहुत बड़ा हाथ है।
आप PW से कैसे जुड़े?
मैं अपने स्कूल के टीचर्स को भी यही कहता था सर, और सेम मैं आपके लिए भी फील करता हूँ।
आप PW से कैसे जुड़े?
<laughs>
मतलब टेंथ से हैं, इलेवेंथ से हैं, कैसे, मतलब कैसे PW आप तक घर पहुंचा?
मैंने ट्वेल्थ के बाद आपका बैच लिया था, प्रवेश बैच।
अच्छा, नहीं तो मतलब PW कैसे सुना या क्या कैसे?
PW तो हर कोई जानता है सर।
अच्छा।
जी सर।
<laughs> हाँ, ये बात भी सही है।
हम्म।
<laughs> चलो सही है यार, ग्रेट यार, ग्रेट।
तो मैंने रिसर्च किया सर कि बेस्ट बैच कौन सा हो सकता है CUET के लिए, तो फिर मुझे एक ही दिमाग दिमाग में आया कि PW का बैच है एक, मैं वही लूंगा।
हम्म।
चलो, आपका अगर कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो देवांश आप पूछ सकते हो, और मैं जरूर आशा करता हूं कि मैं आपसे बिल्कुल पर्सनली आकर मिलूंगा और निखिल सर को भी आ, बुला लूंगा या फिर आपको पकड़ के निखिल सर
हाँ, कुछ कहना चाहो आप?
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
के पास ले जाऊंगा।
बिल्कुल सर।
<laughs>
<laughs>
ठीक है, फिर आज की बात को यहीं समाप्त करते हैं। तो मेरी तरफ से जय हिंद, जय कॉमर्स, नमस्कार, धन्यवाद।
धन्यवाद और all the best कॉमिन।
Thank you so much sir, thank you so much.
I hope कि आप हम सबका एक दिन नाम रोशन करेंगे, सबका सब।
It was a wonderful experience sir talking to you.
हाँ।
कुछ नहीं है, सीधा मिल रहे हैं भाई, सीधा मिल रहे हैं नॉर्थ कैंपस।
जी।
<laughs>
जी सर, बिल्कुल sir.
Okay, bye bye, bye bye.
ठीक है, bye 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 bye, take care, keep smiling.
Sir thank you so much. Thank you sir.